Good evening students, welcome to Doubtnut. स्वागत है आप सबका doubtnut की लाइव SOCIAL SCIENCE की क्लासेस में। मैं हूं अनुष्या, आपकी SOCIAL SCIENCE टीचर। एंड कैसे हैं मेरे सारे स्टूडेंट्स? आई होप आप सब ठीक हो एंड आई ऑल्सो होप कि सारे बच्चे अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं। सो, ये लेक्चर किसके लिए चल रहा है? क्लास 10th के बच्चों के लिए। ओके, एंड चैप्टर कौन सा चल रहा है आप बच्चों का? FOREST AND WILDLIFE RESOURCES। तो हम लेक्चर 5 तक पहुंच चुके हैं, काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर कर चुके हैं। आज के क्लास में भी काफ़ी सारे फन टॉपिक्स को कवर करेंगे। एंड प्रीवियस लेक्चर में काफ़ी बच्चों ने होमवर्क सबमिट करा है एंड आप बच्चों के कुछ डाउट्स भी हैं, तो पहले उन सारी चीज़ों को क्लियर करेंगे एंड फिर हम क्लास को कंटिन्यू करेंगे। ओके, सो जल्दी से स्टार्ट करते हैं क्लास। ये आप बच्चों का टाइम टेबल है। मंडे टू सैटरडे आपकी क्लासेस लगती हैं। मॉर्निंग में seven A M physics, eight A M chemistry, nine A M maths और ten A M biology. Afternoon twelve P M chemistry, one P M biology. Evening अभी 4 बज रहे हैं तो फोर पी एम आप बच्चों की मेरे साथ SOCIAL SCIENCE की क्लास होती है। Five P M maths, six P M chemistry, seven P M biology और eight P M physics. Okay, so ये आपका टाइम टेबल है। एंड एक बहुत ही एक्साइटिंग अनाउंसमेंट आप सारे बच्चों के लिए, class 10th English medium VIP course बहुत ही जल्द स्टार्ट होने वाला है। एंड इस कोर्स में क्या होगा, हमारे टॉप टीचर्स के रिकॉर्डेड लेक्चर्स आप बच्चों को मिलेंगे एंड यही टॉप टीचर्स एकदम लाइव कमेंट सेक्शन में आपके सारे डाउट्स को क्लियर करेंगे। सो, ये कोर्स वैसे बेस्ट क्यों है? क्योंकि टॉप टीचर्स, बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड टीचर्स जो पहले भी बच्चों की हेल्प कर चुकी हैं अच्छा रिजल्ट लाने में, अब वही टीचर्स आप बच्चों की हेल्प करेंगी। सो, आपके सारे डाउट्स को एकदम लाइव कमेंट सेक्शन में क्लियर कर दिया जाएगा। इसके अलावा आपके हर एक सवाल का वीडियो सोल्यूशन भी प्रोवाइड किया जाएगा। So meet your top teachers, ये आप बच्चों के टॉप टीचर्स हैं, वैसे तो आप जानते ही हो इन सबको। Physics, chemistry, biology, social science, maths and English teachers. तो अगर हम SOCIAL SCIENCE की बात करें तो उज्ज्वला मैम और मैं, हम दोनों आप बच्चों की SOCIAL SCIENCE में हेल्प करेंगे। सो, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं उन स्टूडेंट्स के जिन्होंने अपने family, village and even Doubtnut का नाम रोशन किया है। सो नीलेश यादव विलेज टॉपर रह चुके हैं बिहार से, क्लास 10th में इनका स्कोर था 91.2%। शानू कुमार डिस्ट्रिक्ट टॉपर रह चुके हैं वैशाली बिहार से, क्लास 10th में इनका स्कोर था 91%। एंड ऐसे और भी बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने doubtnut को ज्वाइन करा एंड उनका इम्प्रूव, उनका जो रिजल्ट है बहुत ज़्यादा इम्प्रूव कर गया। In fact more than 100 students, 100 से भी ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं जिनके 85% मार्क्स आए हैं। सो, कैसे करोगे आप लोग डाउट्स का सफाया doubtnut के साथ? तो ये फर्स्ट पॉइंट तो सब बच्चों को पता ही होगा, doubtnut नंबर 1 इंस्टीट्यूट है डाउट सॉल्विंग के क्षेत्र में। तो अगर हम डाउट सॉल्विंग की बात करें तो doubtnut बेस्ट है। नेक्स्ट, अगर आप इस कोर्स को ज्वाइन करोगे तो डेली आपको होमवर्क दिया जाएगा, Notes अवेलेबल होंगे एंड रेगुलर बेसिक्स बेसिस पे टेस्ट भी होगा, ठीक है। सो आप बच्चों को भी आइडिया लग जाएगा कि कितनी कैसी तैयारी आपकी चल रही है और हर एक सवाल का वीडियो सॉल्यूशन भी हम प्रोवाइड करेंगे। क्लासेस चाहो तो आप एकदम टाइम से अटेंड कर सकते हो। मान लो कोई और क्लास है या फिर कोई और काम है तो ऐसे में आप बाद में भी क्लास को अटेंड कर सकते हो, तो मतलब टाइमिंग भी फ्लेक्सिबल है। अगर आपके होमवर्क में कोई डाउट है तो उसे सॉल्व करने के लिए आप लोग ऐप की हेल्प ले सकते हो। अगर क्लास के बीच में, अगर आप इस कोर्स को ज्वाइन करते हो एंड क्लास के बीच में कोई डाउट है तो क्या करना है, कमेंट सेक्शन में हैशटैग डाउट लिखो, अपने डाउट को प्रॉपरली लिख दो एंड हमारे टॉप टीचर्स एकदम लाइव कमेंट सेक्शन में आपके डाउट को क्लियर कर देंगे। अगर आप उस क्लास को बाद में देखते हो तो ऐसे में 24 टू 48 आवर्स के अंदर आपको रिस्पॉन्स मिल जाएगा। अगर आपके टेक्स्ट बुक में भी कोई ऐसा क्वेश्चन है जो आपको समझ नहीं आ रहा या जिसमें आपको डाउट है तो भी आप doubtnut ऐप की हेल्प ले सकते हो। सो, काफ़ी कुछ मैंने बता दिया आप बच्चों को कोर्स के बारे में। अगर आप और जानना चाहते हो या फिर ज्वाइन करना चाहते हो इस कोर्स को तो आप हमें कॉल कर सकते हो। नंबर है zero one two four seven one five eight two five zero. मैं रिपीट कर देती हूँ, zero one two four seven one five eight two five zero. या फिर आप लोग सिंपली एक कमेंट कर सकते हो, ठीक है, कमेंट सेक्शन में भी लिख के बता सकते हो। तो अभी आप बच्चों के स्क्रीन के सामने एक पोल आने वाला है, जल्दी से उस पोल को आंसर कर दो एंड बता दो क्या आप class 10 बोर्ड वीआईपी कोर्स को ज्वाइन करना चाहोगे। चलो आगे बढ़ते हैं एंड आज के क्लास में हम चैप्टर को आगे कंटिन्यू करेंगे। प्रीवियस लेक्चर में इंट्रोडक्शन हो चुका है, forest as a resource, environmental degradation, ये सब हम कवर कर चुके हैं, ठीक है। पर आगे बढ़ने से पहले आज फिफ्थ जून है, ओके, सो आज एक स्पेशल डे है एंड क्योंकि ये SOCIAL SCIENCE की क्लास चल रही है तो आप बच्चों को स्पेशली पता होना चाहिए आज क्या है। सो, आज के दिन हम वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। So world environment day June fifth मनाया जाता है every year to spread awareness about importance of nature, ताकि हम लोगों को अवेयरनेस दे पाएँ कि नेचर को प्रोटेक्ट करना कितना इंपॉर्टेंट है। एंड कोइंसिडेंटली हम चैप्टर भी यही पढ़ रहे हैं जिसमें हम यही समझ रहे हैं कि फॉरेस्ट, प्लांट्स एंड एनिमल्स को प्रोटेक्ट करना कितना ज़रूरी है। तो हर बार तो एकदम प्रॉपर तरीके से वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे को लोग मनाते हैं, कई बार स्ट्रीट प्लेस करते हैं, ठीक है, फंक्शंस, फेस्टिवल की तरह इसे मनाते हैं लोग काफ़ी जगह पर। पर इस बार कोविड रिस्ट्रिक्शन है तो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स के थ्रू ही लोगों तक अवेयरनेस पहुंचाई जाएगी। एंड हर साल एक थीम निकाला जाता है, ठीक है, कि इस साल हमें वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे पर किस चीज़ के ऊपर फोकस करना है। तो 2021 में भी एक थीम रिलीज की गई है, री इमेजिन, रिक्रिएट, रीस्टोर, ठीक है। मतलब फिर से इमेजिन करो कि हम कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं नेचर को, रिक्रिएट करो और रिस्टोर करो नेचर को। मतलब नए नए तरीके ढूंढो जिससे हम एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, सम, आ, बचा के रख सकते हैं एंड अपने तरफ से फॉलो भी करो उन तरीकों को, ठीक है। सो ये आपको पता होना चाहिए आज क्या है, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे है। ओके चलो, सो अब हम आपके होमवर्क को डिस्कस करते हैं। तो काफ़ी सारे बच्चों ने होमवर्क किया है। ओके सो वैसे तो काफ़ी सारे बच्चे जैसे मैंने बताया था उसी तरीके से आप लोग आंसर लिख रहे हो पॉइंट वाइज, एकदम अच्छी हैंड राइटिंग में। कुछ बच्चे अभी भी पॉइंट्स में नहीं लिख रहे हैं, ठीक है। बोर्ड एग्जाम में अगर आप पूरे पेज को ऐसे आंसर से भर दोगे तो टीचर को ज़्यादा टीचर ज़्यादा ध्यान भी नहीं देंगे, अच्छे से पढ़ नहीं पाएंगी, वो समझ नहीं पाएंगी आपके आंसर्स को। तो कोशिश करो कि पूरा एकदम बल्कि तरीके से आपको नहीं लिखना है, पॉइंट वाइज लिखना है, ठीक है। सो देवशीष, धीरज, रेखा, ओम स्वरूप, ऋषिका, राम, शीश, आशिता, नितिश, आंचल, संजीत, श्रद्धा, आप सब बच्चों ने होमवर्क करा। और भी बहुत सारे बच्चे हैं जो रोज़ होमवर्क कर रहे हैं। मेरे लिए पॉसिबल नहीं हो पा रहा इतने सारे बच्चों का स्क्रीनशॉट लेके आना, पर हाँ मैं आपका होमवर्क चेक कर लेती हूँ, देख लेती हूँ एंड काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट है पहले से, so very good, keep it up. Okay, so जो बच्चे नहीं कर रहे उनसे भी मैं यही कहूँगी कि धीरे धीरे हैबिट डालो। पूरा क्वेश्चन नहीं हो रहा तो आधा क्वेश्चन करो, ये वाला क्वेश्चन नहीं आ रहा तो प्रीवियस जो होमवर्क है उसे उठा के करो, पर धीरे धीरे इसे हैबिट में लाओ, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में देखो आपको आंसर लिखना होगा, ठीक है। तो अभी तो आप NCERT से पढ़ लेते हो चैप्टर को, doubtnut में क्लासेस अटेंड कर लेते हो, पर at the end of the year आपको आंसर लिखना होगा, तो आपके पास राइटिंग प्रैक्टिस भी होनी चाहिए। ओके चलो, तो अब हम आपके डाउट्स को देखते हैं। सो अनामिका ने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग डाउट पूछा था। वैसे तो आशुतोष ने ही अनामिका के डाउट को क्लियर कर दिया, पर I am sure बाकी बच्चों ने भी ये सोचा होगा, तो हम इस डाउट को एक बार डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। सो अनामिका ने पूछा था कि मैम इकोनॉमिक्स में हम पढ़ते हैं कि डेवलपमेंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इकोनॉमिक्स जब भी आप बच्चे लोग पढ़ते हो तो मैं यही बताती हूँ कि कंट्री का डेवलपमेंट करना है, डेवलपमेंट करना ज़रूरी है, है ना। और ज्योग्राफी में मैं आपको क्या पढ़ा देती हूँ, सो ज्योग्राफी में पढ़ते हैं कि डेवलपमेंट की वजह से एनवायरमेंटल डैमेज होता है, तो हम क्या करें, ठीक है। सो इकोनॉमिक्स में मैंने बताया कि नहीं डेवलपमेंट करो, ज्योग्राफी में आज हम इस चैप्टर में पढ़ रहे हैं कि जब भी हम डेवलपमेंट करते हैं तो एनवायरनमेंट डैमेज हो जाता है। तो अनामिका पूछे तो हमें फिर करना क्या चाहिए, तो एकदम राइट आंसर दिया आशुतोष ने, ठीक है। आशुतोष ने बोला कि हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट करना चाहिए। तो इंटरेस्टिंगली अनामिका, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में हमने इकोनॉमिक्स में भी पढ़ा है एंड ज्योग्राफी के फर्स्ट चैप्टर में भी पढ़ा है, ठीक है। तो सोल्यूशन क्या है, देखो डेवलपमेंट तो हमें करनी पड़ेगी, ठीक है। इंडिया को इम्प्रूव करना है, अपने आप को भी इम्प्रूव करना है, तो डेवलपमेंट जरूरी है। पर डेवलपमेंट तरी-, करने का तरीका कैसा होना चाहिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट। मतलब सस्टेनेबल डेवलपमेंट में दो चीजें आ जाती हैं, ठीक है। सो डेवलपमेंट इस तरीके से करो कि पॉइंट वन, एनवायरमेंट को या तो डैमेज ही ना हो, ठीक है, पर अगर डैमेज करना भी पड़ रहा है तो कम से कम नुकसान हो, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या होता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट में, डेवलपमेंट करो तो ऐसे करो कि फ्यूचर जनरेशन को भी उस डेवलपमेंट से कोई फायदा हो। जैसे आजकल के डेट में हम डेवलपमेंट कैसे करते हैं कि हम लोगों का काम चल जाए, हम ये नहीं सोचते कि हम अर्थ को अपने फ्यूचर जनरेशन के लोगों के लिए कैसा छोड़ के जा रहे हैं। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट में ये भी आ जाता है कि हमें फ्यूचर जनरेशन के लिए भी चीज़ों को प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। तो I hope ये डाउट क्लियर हो गया। ऋषिका, आपने पूछा है how India is one of the world's richest countries in terms of its vast array of biological diversity, ठीक है। तो एक लाइन लिखी है आपके चैप्टर में कि इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया में बहुत ज़्यादा बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी है, ये इस सेंटेंस का मतलब है। सो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी मतलब तरह तरह के प्लांट्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है, अलग अलग टाइप के प्लांट्स, अलग अलग टाइप के एनिमल्स, ठीक है, सब आपको आ, इंडिया में मिल जाएंगे। काफ़ी सारी कंट्रीज ऐसी हैं जहाँ पे डाइवर्सिटी नहीं है, अलग अलग टाइप के प्लांट्स, एनिमल्स, ये सारी चीज़ें नहीं मिलती, पर इंडिया इस मामले में काफ़ी ब्लेस्ड है। हमारे पास माउंटेन्स हैं, कोस्टल एरिया है, आइलैंड्स हैं, सब कुछ है हमारे पास, ठीक है। तो अलग अलग टाइप के प्लांट्स एंड एनिमल्स इंडिया में इजीली दिख जाते हैं। ओके, सो ये इस सेंटेंस का मतलब है। नितिन, आपने पूछा है कि are colonial forest policies to be blamed, ठीक है। सो हमने ये पढ़ा था कि सबसे ज्यादा एनवायरनमेंट के ऊपर डैमेज होना कब स्टार्ट होता है इंडिया में, कॉलोनियल टाइम पीरियड में। कॉलोनियल टाइम पीरियड मतलब सारे बच्चों को ये पता है कि ब्रिटिशर्स हमारे ब्रिटिशर्स ने कब्जा कर रखा था इंडिया के ऊपर। तो उस टाइम पीरियड में देखो ब्रिटिशर्स का मेन मकसद क्या था कि इंडिया से चीजों को सस्ते में खरीदना है या फिर सस्ते में ले लेना है एंड उसे अपने कंट्री में जाके थोड़ा महंगा करके बेच के प्रॉफिट जनरेट करना है। तो उन्हें इंडिया से जो कुछ भी मिला, ठीक है, जो भी रिसोर्स था, जो भी प्लांट्स, एनिमल्स, जो भी चीज़ उन्हें मिल पाई, हर एक चीज़ को वो उठा के ले गए, ठीक है। सो उस टाइम पीरियड में बहुत ज़्यादा डैमेज होता है हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर, ठीक है। जैसे ये लोग हमसे क्या कराते हैं, ये लोग हमसे कहते हैं कि आप अपने सारे फॉरेस्ट को कट कर दो और उस जगह पे फार्मिंग करना स्टार्ट कर दो, ठीक है, ये करते हैं। एंड ये लोग रेलवे को सेटअप करना स्टार्ट कर देते हैं, जिसकी वजह से अगेन बहुत सारे फॉरेस्ट को कट करना पड़ता है। तो इस टाइम पीरियड में बहुत ज़्यादा एनवायरनमेंट को नुकसान होता है, ठीक है। सो नितिन, I hope आपका ये वाला डाउट क्लियर हो गया। नितिश, आपने क्या पूछा है कि आप चैप्टर को रीड कर रहे थे और एक सेंटेंस आपको समझ में नहीं आया कि micro organisms recreate the quality of air we breathe, ठीक है। सो फुल सेंटेंस ये नहीं होगा, ठीक है, आपने फुल सेंटेंस नहीं लिखा है, चैप्टर में ये लिखा होगा plants, animals and micro organisms help recreate the quality of air we breathe, ठीक है। तो इस सेंटेंस से आपको ये समझना है कि हम सारे लोग एक दूसरे के ऊपर इंटरडिपेंडेंट है, ठीक है। एनिमल्स प्लांट्स के बिना नहीं रह सकते, प्लांट्स एनिमल्स के बिना नहीं रह सकते, तो इसीलिए हम एक दूसरे को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो जैसे अगर हम किसी पर्टिकुलर एनिमल के बारे में भी बात करें, टाइगर के बारे में भी बात करें, ठीक है, तो अगर अचानक से टाइगर की स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो जाए तो कहीं ना कहीं वो चीज़ हमें भी हार्म करेगी, क्योंकि हम सारे जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं एक दूसरे के ऊपर इंटरडिपेंडेंट हैं। प्लांट्स के थ्रू हमें ऑक्सीजन मिलता है, हमारे थ्रू प्लांट्स को कार्बन डाइऑक्साइड मिलता है, ठीक है। माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है, उनके बिना भी सर्वाइवल अच्छे से नहीं हो पाएगा। तो ये इस लाइन के थ्रू आपको समझाया जा रहा है। ओके, चलो, तो एक और डाउट है, आंचल ने पूछा ये डाउट, ठीक है। सो आंचल ने ये पूछा है कि मैम आपने ये तो बता दिया कि प्रीवियस क्लास में कि Indian wild life protection act निकला था 1972 में, but ma'am why is specifically launched tiger project act in 1973? तो जब इंडिया के सारे वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए एक एक्ट निकल ही गया था, तो प्रोजेक्ट टाइगर अलग से निकालने की क्या जरूरत है? एंड सिर्फ प्रोजेक्ट टाइगर ही क्यों निकला है? Why has it not been launched for all species? बाकी एनिमल्स के लिए कोई प्रोजेक्ट क्यों नहीं बना है, ठीक है। तो कुछ चीजें मैं बताती हूँ आपको Aanchal. Indian wild life protection act में भी टाइगर के बारे में बात करी गई है, बंगाल टाइगर के बारे में बोला गया है कि हमें टाइगर को प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। पर टाइगर नेशनल एनिमल भी है, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट एनिमल है, बहुत ही ज्यादा टाइगर की पॉपुलेशन कम होने लग जाती है इंडिया में, ठीक है। तो ऐसे में हम एक और प्रोजेक्ट निकालते हैं ताकि हम ज्यादा से ज्यादा अवेयरनेस फैला पाएं। तो उस प्रोजेक्ट का नाम होता है प्रोजेक्ट टाइगर। एंड अगेन ऐसा नहीं है कि सिर्फ टाइगर के लिए हम लोगों ने प्रोजेक्ट निकाला है, और भी काफी सारे एनिमल्स हैं जिनके लिए सेपरेट प्रोजेक्ट चल रहा है, ठीक है। जैसे एलिफेंट्स के लिए एक प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट एलिफेंट कहा जाता है, ठीक है। सिमिलरली क्रोकोडाइल्स के लिए हमने बहुत सारे प्रोजेक्ट्स निकाल रखे हैं, ठीक है। एंड टर्टल्स, ठीक है, टर्टल्स भी बहुत ज़्यादा उनकी पॉपुलेशन कम होती जा रही है, तो टर्टल्स को प्रोटेक्ट करने के लिए भी हमने काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स निकाले हुए हैं। ओके, चलो, सो ये मेनली आप बच्चों के डाउट्स थे लास्ट लेक्चर के। I hope आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए हैं। अगर नहीं भी हुए डाउट्स क्लियर तो आपको पता ही है कमेंट सेक्शन ओपन है, उसमें हैशटैग डाउट और अपने डाउट को प्रॉपरली लिख दो, नेक्स्ट लेक्चर्स में आपके डाउट को क्लियर कर दिया जाएगा। ओके, चलो, सो आगे बढ़ते हैं एंड अपना नेक्स्ट टॉपिक चैप्टर को कंटिन्यू करते हैं। सो हम टाइप्स ऑफ फॉरेस्ट के बारे में डिस्कस कर रहे थे, है ना, तो आगे बढ़ते हैं उसी टॉपिक से रिलेटेड। तो ये कुछ फैक्ट्स आपको याद रखने हैं। Madhya Pradesh has the largest area under permanent forest. तो अगर हम परमानेंट फॉरेस्ट के बारे में बात करें तो मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा परमानेंट फॉरेस्ट है, ठीक है, मतलब रिजर्व्ड और प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में है। और ये आपको अभी याद कर लेना क्योंकि मैं अभी बता रही हूँ, आज के क्विज में मैंने ये क्वेश्चन डाला हुआ है, ठीक है। सो मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा परमानेंट फॉरेस्ट है।
75% जितने 100% जो भी फॉरेस्ट है मध्य प्रदेश में उनमें से 75% परमानेंट फॉरेस्ट के कैटेगरी में आ जाते हैं, ठीक है। अब अगर हम बात करें जम्मू कश्मीर, ठीक है, आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड, केरला, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र, इन सारे एरियाज में भी काफी सारे फॉरेस्ट हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी बहुत सारे रिजर्व्ड फॉरेस्ट हैं, ठीक है। पर सबसे ज्यादा कहाँ पे है? एमपी, मध्य प्रदेश में। वेरास बिहार, ठीक है, कुछ स्टेट्स हैं जैसे कि बिहार, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान, यहाँ पे प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट ज्यादा है, ठीक है। तो कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पे रिजर्व फॉरेस्ट ज्यादा हैं, कुछ में प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट ज्यादा है, ठीक है। एंड नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के बारे में अगर हम बात करें तो इंडिया के नॉर्थ ईस्टर्न जो भी स्टेट्स हैं और गुजरात, इन स्टेट्स के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे बहुत सारे अनक्लास्ड फॉरेस्ट हैं, ठीक है। अनक्लास्ड फॉरेस्ट यहाँ पे आपको ज्यादा मिल जाएंगे। तो ये कुछ फैक्ट्स थे जो आपको पता होना चाहिए। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट, ठीक है, अगेन मैं बता रही हूँ, अभी याद कर लो, ठीक है, Madhya Pradesh has largest area under permanent forest. चलो तो नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक क्या है? Community And Conservation. सो जब हम Conservation की बात करते हैं, ठीक है, जब हम ये बात करते हैं कि फॉरेस्ट को बचाना है, प्लांट्स एंड एनिमल्स का ध्यान रखना है, तो हम कई बार ये भूल जाते हैं कि इंडिया में पर्टिकुलरली जो फॉरेस्ट है वहाँ पे काफ़ी सारे ट्राइबल कम्युनिटीज रहते हैं, ठीक है। ट्राइबल लोग कौन होते हैं? जो नॉर्मल सोसाइटी के साथ नहीं रहते, अक्सर वो लोग थोड़े आइसोलेटेड एरिया में रहते हैं, जैसे कि फॉरेस्ट, हिल्स, माउंटेन्स, केव्स यहाँ पे रहते हैं। तो हमारे जो फॉरेस्ट है वहाँ पे काफ़ी सारे ट्रेडिशनल कम्युनिटीज, ट्राइबल्स, ये सारे लोग रहते हैं, ठीक है। In some areas of India, ठीक है, इंडिया के कुछ इलाकों एरियाज में क्या चल रहा है, ये जो ट्राइबल लोग हैं ये लोग बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए, क्योंकि ये फॉरेस्ट इन लोगों का घर है, ठीक है। एंड कई बार क्या होता है, इन्हीं फॉरेस्ट के ऊपर गवर्नमेंट कोई प्रोजेक्ट बनाने आ जाती है या ट्रीज कट डाउन करने के लिए आ जाते हैं, तो ये लोग अपने तरफ से बहुत मेहनत करते हैं फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। सो राजस्थान में है ये सरिस्का टाइगर रिजर्व। यहाँ के जो विलेजर्स हैं, ठीक है, यहाँ के विलेजर्स ने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करा, ठीक है, टू फाइट अगेंस्ट माइनिंग, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा था, माइनिंग के लिए लोग आ रहे थे। माइनिंग का क्या मतलब है, आपको पता है कि अर्थ के नीचे मिनरल्स होते हैं, तो वो प्रोसेस जिसके थ्रू अर्थ के नीचे से मिनरल्स निकालते हैं उस प्रोसेस को हम माइनिंग कहते हैं, ठीक है। एंड माइनिंग जब करते हैं तो आसपास के एनवायरनमेंट को बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाता है। तो सरिस्का टाइगर रिजर्व में क्या हो रहा था, वहाँ के विलेजर्स गवर्नमेंट के लोगों को समझा रहे थे कि माइनिंग नहीं करनी है क्योंकि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के खिलाफ है ये, ठीक है। इन मेनी एरियाज, ठीक है, काफ़ी सारे एरियाज में विलेजर्स कई बार गवर्नमेंट के साथ काम करते हैं फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए और कई बार गवर्नमेंट के अगेंस्ट काम करते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट ही क्या कर रही होती है, काफ़ी सारे एरियाज में एनवायरनमेंट को डैमेज कर रही होती है, ठीक है। सो क्या यहाँ तक सारे बच्चों को क्लियर है? अगर क्लियर है तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में थम्स अप डाल दो। कोई डाउट है तो भी आप पूछ सकते हो, हैशटैग डाउट लिखो, अपने डाउट को प्रॉपरली लिख दो, नेक्स्ट क्लास में आपके डाउट को क्लियर कर दिया जाएगा। तो यहाँ तक सबको आ गया समझ, आगे बढ़े? चलो बहुत ही बढ़िया। सो नेक्स्ट अब हम क्या समझेंगे, राजस्थान की कहानी है ये भी, ठीक है। राजस्थान में क्या होता है, पांच विलेजेस थे, ठीक है। उन्होंने क्या करा, फॉरेस्ट का एक पर्टिकुलर हिस्सा, सो 1200 हेक्टेयर्स ऑफ फॉरेस्ट, ठीक है, उस पोर्शन को कहा कि ये एक सैंक्चुरी है, ठीक है। सैंक्चुरी मतलब भैरवदेव डाकव सैंक्चुरी, ये नाम दिया उन्होंने उस एरिया को एंड कहा कि आज से हम इस एरिया को प्रोटेक्ट करेंगे, ठीक है। तो सैंक्चुरी कह, दे, कह देने का ये मतलब होता है कि यहाँ पे अब कोई भी आके इस एरिया को डैमेज नहीं कर सकते। सो, अब इस एरिया में हंटिंग करना अलाउ नहीं किया जाता, ठीक है, और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन के सारे रूल्स को फॉलो किया जाता है, ठीक है। तो इससे मेन आपको चीज़ ये समझनी है कि इंडिया में ऐसे भी काफ़ी सारे लोग हैं जो फॉरेस्ट से बहुत क्लोजली लिंक्ड हैं एंड वो लोग अपनी तरफ से भी बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। चलो सो अब हम अपना नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक बहुत ही रिलेटेबल टॉपिक है, आप लोगों को भी इजीली समझ आ जाएगा। Sacred groves, a wealth of diverse and rare species, ठीक है। तो इंडिया की अगर हम बात करें, ठीक है, बाकी कंट्रीज में भी होता है ऐसा, पर इंडिया में आप देखोगे हम काफी लंबे टाइम से नेचर को वर्शिप करते आए हैं, ठीक है। हम आसपास जो नेचर है, आसपास जो एनवायरनमेंट है, हम उनको वर्शिप करते हैं। हम मानते हैं कि कुछ गॉड्स, कुछ ट्रीज गॉड्स की तरह, ठीक है, भगवान की तरह है एंड हम उन ट्रीज को प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है। तो कई बार क्या होता है, जैसे अगर ये पूरा का पूरा फॉरेस्ट है, ठीक है, तो कुछ ट्राइबल्स क्या मानते हैं कि इस फॉरेस्ट में से ये वाला इलाका इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको प्रोटेक्ट करना है, इसे वर्शिप करना है। तो ऐसे में क्या होता है, ट्राइबल्स कहते हैं कि आप बाकी फॉरेस्ट में कुछ भी कर लो पर इस इलाके को बिल्कुल टच नहीं करना, ठीक है, यहाँ से कुछ पेड़ कट नहीं करना, कुछ भी नहीं करना। तो इंडिया में ऐसे भी काफी सारे फॉरेस्ट हैं जहाँ पे कुछ पार्ट्स ऐसे हैं जिसको हमने बहुत अच्छे से प्रोटेक्ट करके रखा हुआ है, ठीक है। एंड ऐसे एरियाज को हम क्या कहते हैं, सेक्रेड ग्रूव्स, ठीक है, जनरली वर्शिपिंग के लिए, ठीक है। यहाँ पे लोग, ऐसा लोगों का मानना है कि कोई गॉड एंड गॉडेसेस हैं, ठीक है, लोग वर्शिप करते हैं, प्रार्थना करते हैं यहाँ जाके, तो ऐसे एरिया को सेक्रेड ग्रूव्स कहा जाता है। मतलब ऐसा कोई फॉरेस्ट जहाँ पे हम मानते हो कि कोई गॉड है या फिर गॉडेस है।
ठीक है। So certain societies revere a particular tree, तो हर एक सोसाइटी में, ठीक है, हर एक सोसाइटी में नहीं पर कुछ सोसाइटीज में ट्रीज को वर्शिप किया जाता है, ठीक है, किसी पर्टिकुलर पेड़ को वर्शिप किया जाता है। सो, कुछ कम्युनिटीज हैं, ठीक है, मुंडास एंड संथल छोटा नागपुर रीजन में है, ये कौन से ट्रीज को वर्शिप करते हैं? एक ट्री होता है महुआ ट्री और एक होता है कडम्बा ट्री, ठीक है। सो इन ट्रीज को ये लोग वर्शिप करते हैं। उड़ीसा और बिहार की अगर हम बात करें तो यहाँ के लोग कौन से ट्रीज को वर्शिप करते हैं? एक होता है टैमरिंड ट्री, टैमरिंड मतलब इमली, ठीक है, सो इमली का जो ट्री होता है और मैंगो का ट्री, ठीक है, ये इन ट्रीज को खास मानते हैं। वेडिंग टाइम में भी इन ट्रीज के लीव्स को यूज किया जाता है। एंड काफी सारे एरियाज में आप देखोगे, शायद आप लोगों ने भी सुन रखा हो कहीं आसपास कि पीपल के ट्री को, ठीक है, एंड बैनियन ट्री, ठीक है, peepal tree and banyan tree, इन दोनों ट्रीज को भी वर्शिप किया जाता है। तो यहाँ पे मैंने इमेज भी डाल रखी है, ठीक है, बहुत ही बड़ा ट्री होता है बैनियन का, सो ये बैनियन ट्री है, ठीक है। सो हमारे कल्चर में ही बहुत पहले से हिस्टोरिकली हम लोग नेचर को बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट देते आए हैं, ठीक है, कुछ ट्रीज को हम वर्शिप भी करते हैं। तो हमारे कल्चर में भी बहुत पहले से हमें ये सिखाया जाता है कि नेचर भगवान की तरह है, हमें उन्हें प्रोटेक्ट करना। Sacred qualities are often ascribed to springs, ठीक है, कई बार हम लोग spring, mountain peaks, plants, animals, इन सारी चीज़ों के बारे में भी पढ़ते हैं कि ये सेक्रेड है, ठीक है, इनमें कोई भगवान है, गॉड है या गॉडेसेस हैं। तो नेचर को हम बहुत पहले से ही वर्शिप करते आए हैं, ठीक है। अब हम ये तो हमने ट्रीज के बारे में बात कर ली कि कुछ ट्रीज को हम प्रोटेक्ट करते हैं क्योंकि हम मानते हैं कि वो गॉड या फिर गॉडेसेस से लिंक्ड है। कुछ एनिमल्स को भी हम प्रोटेक्ट करते हैं। तो आपने सुना होगा या फिर क्या पता काफ़ी सारे बच्चों ने देखा भी हो कि अगर आप कुछ टेम्पल्स में जाओ तो आसपास बहुत सारे मंकीज होते हैं, है ना, बहुत बंदर होते हैं एंड उनको प्रोटेक्ट किया जाता है। आप देखोगे कि लोग उनको प्रसाद दे देते हैं या फिर कुछ ना कुछ खाने का दे देते हैं, पानी दे देते हैं, कोई उन्हें परेशान नहीं करता। तो काफ़ी सारे एरियाज में एनिमल्स को भी बहुत अच्छे से रिस्पेक्ट दी जाती है, उन्हें भी सेक्रेड माना जाता है, ठीक है। सो मकाक मतलब नॉर्मल जो मंकी होता है, तो ये वर्ड सुन के आपको डरना नहीं है, ठीक है। लंगूर, उनको भी हम प्रोटेक्ट करते हैं टेम्पल के आसपास अगर होते हैं तो, ठीक है। एंड बिश्नोई विलेज एक विलेज है राजस्थान में, वहाँ पे ब्लैक बक, सो हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में ब्लैक बक के बारे में समझा था, मैंने आपको इमेज भी दिखाई थी। एक और एनिमल होता है नील गाय, ठीक है, पीकॉक, पीकॉक को तो मैंने यहाँ डाल ही दिया, अच्छे से देख लो, ठीक है। तो इन सारे एनिमल्स को भी प्रोटेक्ट किया जाता है। सो अगेन इससे हमें ये समझना है कि हमारे कंट्री के कल्चर में ही बहुत पहले से ही हमें ये सिखाया जा रहा है कि एनिमल्स को इज्जत दो, प्लांट्स को इज्जत दो, नेचर को प्रोटेक्ट करो, परेशान नहीं करना इन सब लोगों को, ठीक है। तो अब हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मूवमेंट के बारे में बात करेंगे। कमाल की बात है, आज वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे भी है, सो उससे भी रिलेट कर सकते हो आप इस टॉपिक को, ठीक है। सो इस मूवमेंट को हम कहते हैं चिपको मूवमेंट, ठीक है। तो आपने पहले भी पढ़ रखा होगा इसके बारे में, क्लास सिक्स सेवेंथ में भी NCERT में ब्रीफली बताया जाता है, तो थोड़ा इन डिटेल हम चिपको मूवमेंट के बारे में बात करते हैं, ठीक है। सो हिमालयास के एरिया में स्टार्ट हुआ था ये चिपको मूवमेंट, ठीक है। एंड ये एक बहुत ही सक्सेसफुल मूवमेंट था। इस मूवमेंट के थ्रू हमने डिफॉरेस्टेशन को रोका। डिफॉरेस्टेशन मतलब कटिंग डाउन ऑफ ट्रीज, ठीक है। तो हमने लोगों को रोका कि कट डाउन मत करो ट्रीज को, और फिर धीरे धीरे एफॉरेस्ट्रेशन स्टार्ट करा। एफॉरेस्ट्रेशन का क्या मतलब होता है, धीरे धीरे हमने प्लांट्स को लगाना स्टार्ट करा। तो चिपको मूवमेंट को ही हम चिपको आंदोलन भी कहते हैं, ठीक है। एंड मेन पर्पस क्या था इस चिपको मूवमेंट का? It was aimed at protecting trees. सारे ट्रीज को प्रोटेक्ट करने का मकसद था लोगों का, ठीक है। सो, दूसरे लोग ट्रीज को कट करने की कोशिश में थे। कौन थे वो दूसरे लोग, अभी हम डिस्कस करेंगे। तो मेन मकसद इस मूवमेंट का ये था कि ट्रीज को कट डाउन होने से रोकना है, ठीक है। एंड इस मूवमेंट में काफी सारे विमेन ने भी पार्टिसिपेट करा था, ठीक है। विलेजेस के काफी सारे लोगों ने पार्टिसिपेट करा था। तो ये सारी चीजें भी हम डिस्कस करेंगे। तो अगर हम इस वर्ड के बारे में बात करें चिपको, ठीक है, सो ये हिंदी वर्ड ही है। तो चिपको मतलब पेड़ के साथ चिपक जाओ, हग कर लो ट्रीज को। तो क्या होता था उस टाइम के अराउंड, सबसे पहले तो ये उत्तराखंड में हुआ था, ठीक है। सो उस टाइम पे उत्तर प्रदेश का ही पार्ट था ये, उत्तराखंड में हुआ था ये, 1973 की बात है। सबसे पहले वहां पे हुआ एंड ये चीज इतनी फेमस हो जाती है कि आ, उस एरिया में आसपास जितने भी एरियाज थे वहां पे ये चीज धीरे धीरे स्प्रेड होने लग जाती है। तो क्या होता है, एक फॉरेन बेस्ड कंपनी आती है, ठीक है, काफी सारी फॉरेन बेस्ड कंपनीज आती हैं एंड उनका मकसद होता है कि उत्तराखंड में जो फॉरेस्ट है उनको हम कट डाउन करके हम अपने लिए वुड कलेक्ट करेंगे, ठीक है। पर वहां पे जो भी फॉरेस्ट थे वो वहां के विलेजेस के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट थे, ठीक है। फॉरेस्ट सबके लिए इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, पर जो ट्राइबल लोग हैं, जो रूरल लोग हैं, वो ज्यादा जल्दी समझ जाते हैं कि फॉरेस्ट की इंपॉर्टेंस क्या है। तो इन लोगों ने क्या कहा कि हम लोग इतनी जल्दी आपको फॉरेस्ट को कट डाउन करने नहीं देंगे, ठीक है। सो, क्योंकि फॉरेस्ट को जब कट डाउन करते हैं, इन लोगों ने नोट करा कि जब भी फॉरेस्ट को कट डाउन किया जाता है, ठीक है, जब भी फॉरेन कंपनीज आके एक एक करके फॉरेस्ट को कट डाउन करती हैं तो क्या होता है, सॉइल इरोजन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है, बहुत जल्दी फ्लड्स आने लग जाते हैं, ठीक है, फ्लडिंग इंक्रीज हो जाता है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स विलेजर्स नोट करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सो सो फर्स्ट चिपको मूवमेंट में ये लोग क्या करते हैं, जैसे ही लोग आते हैं ट्रीज को कट डाउन करने के लिए, ये सारे लोग पेड़ के आसपास पेड़ को हग करके खड़े हो जाते हैं कि अगर आपको पेड़ को काटना है तो सबसे पहले हमको हार्म करना पड़ेगा। तो अब वो इंसानों को तो काटेंगे नहीं, है ना, तो वो इसलिए पेड़ को हग करके खड़े हो जाते थे। एंड फिर ये धीरे धीरे और फेमस होने लग जाता है, ठीक है। एंड इसका एक रीजन ये भी है कि मेन लोगों को सबसे ज़्यादा गुस्सा कब आता है कि विलेजर्स कहते हैं कि हमें फार्मिंग के लिए कुछ टूल्स बनाने हैं, ठीक है। तो फार्मिंग करने के लिए अलग-अलग टूल्स की ज़रूरत होती है, तो उसके लिए हम अपने पेड़ में से थोड़े से वुड को निकाल रहे हैं, ठीक है। तो क्या होता है, गवर्नमेंट मना कर देती है। गवर्नमेंट कहती है कि नहीं, हम तो पेड़ को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, आप पेड़ को नहीं काट सकते। फिर कुछ टाइम के बाद क्या होता है, गवर्नमेंट सोचती है कि आ, हमें वुड चाहिए ताकि हम कोई चीज़ मैन्युफैक्चर कर पाएँ। तो विलेजर्स सोचते हैं कि जब हमें बहुत ही छोटे से टूल्स बनाने थे तब तो हमें वुड किसी ने दिया नहीं, पर जब मैन्युफैक्चरिंग करनी है बहुत ही बड़े लेवल में तब सब लोग ट्रीज को कट करने के लिए रेडी हैं। एंड फिर धीरे धीरे ये लोग चिपको मूवमेंट को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सो, तब उस टाइम पे मेन लीडर चांदी प्रसाद भट्ट, इन्होंने स्टार्ट करा था, ठीक है। एंड धीरे धीरे बाकी लोगों तक भी ये फैलने लग जाता है, बाकी लोग भी चिपको मूवमेंट को फॉलो करते हैं। सो एक विलेज है, विलेज रेनी, ठीक है, उस विलेज में भी ये बात फैल जाती है। उस विलेज में ये प्लान होता है कि 2000 ट्रीज को कट डाउन किया जाएगा, पर विमेन वहाँ पे प्रोटेस्ट करना स्टार्ट कर देती हैं कि नहीं, हम पेड़ काटना अलाउ नहीं करेंगे। ओके, सो धीरे धीरे क्योंकि इन लोगों ने चिपको मूवमेंट को प्रैक्टिस करा, अल्टीमेटली गवर्नमेंट क्या कहती है कि ठीक है आप लोग सही हो, एंड 10 इयर्स के लिए उस फॉरेस्ट के ऊपर बैन लग जाता है कि कोई भी 10 साल तक इस फॉरेस्ट में से वुड को कट नहीं करेगा। ओके, सो चिपको मूवमेंट बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल रहा है। जहाँ पे भी इन लोगों ने चिपको मूवमेंट को प्रैक्टिस करा, हम देखते हैं कि वहाँ पे वुड प्लांट को कट करना बंद कर देते हैं, ट्रीज को कट करना बंद कर देते हैं, ठीक है। एंड सबसे ज़्यादा सक्सेस इस मूवमेंट के थ्रू कब आया, 1980 की बात है, ठीक है, जब एक लीडर थे चिपको मूवमेंट के ही, बहुगुणा, ठीक है, ये बात करते हैं। तब इंडियन प्राइम मिनिस्टर कौन थी, तब इंडिया में प्राइम मिनिस्टर कौन थी, प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी, ठीक है। एंड उनसे बात करते हैं and Indira Gandhi, prime minister Indira Gandhi कहती हैं कि हाँ आप लोग बिल्कुल सही कह रहे हो, एंड वो 15 इयर्स तक बैन कर देती हैं, 15 years ban on commercial felling in Uttarakhand Himalaya. 15 years तक कहती है कि कोई भी उत्तराखंड में हिमालय में जाके ट्रीज को कट नहीं कर सकता। तो ये सबसे बड़ा पॉइंट था जहां पे लोगों को लगता है कि हाँ चिपको मूवमेंट बहुत ज्यादा सक्सेसफुल रहा है, ठीक है। इसके अलावा देखो इस तरीके से होता था चिपको मूवमेंट में, सारी विमेन जाके पेड़ के आसपास ऐसे खड़ी हो जाती थी, तो कोई भी पेड़ को कट नहीं कर पाता था। एंड चिपको मूवमेंट को हम बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल इसलिए भी कहते हैं क्योंकि आपको पता है father of our nation Gandhi ji वो हमेशा से कहते हैं कि प्रोटेस्ट करो कोई दिक्कत नहीं है, पर हमेशा प्रोटेस्ट नॉन वायलेंट होना चाहिए, ऐसे नहीं कि किसी को मार पीट के समझा रहे हो कि पेड़ को कट नहीं करना। तो ये परफेक्ट एग्जाम्पल है उसका। चिपको मूवमेंट में कभी भी कोई वायलेंस नहीं हुआ, ठीक है, किसी को डराया धमकाया नहीं गया, ये लोग बस चुपचाप जाके पेड़ के आसपास खड़े हो जाते थे, तो नॉन वायलेंट है ये, ठीक है। नेक्स्ट, ये सक्सेसफुल क्यों है, क्योंकि ये एक ऐसा आंदोलन था, ऐसा मूवमेंट था जिसके थ्रू हमने ये अवेयरनेस फैलाई लोगों तक कि एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना बहुत ही ज़रूरी है। इनफैक्ट होल इंडियन लेवल में प्राइम मिनिस्टर से ही बुलवा दिया गया था कि हाँ पंद्रह साल तक हम बैन कर देते हैं, कोई फॉरेस्ट को परेशान नहीं करेगा। नेक्स्ट विमेन ने बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट करा। तो नॉर्मली जब भी आप लोग हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स पढ़ते हो तो ऐसा हमें लगता है कि विमेन ने हिस्ट्री में ज़्यादा कुछ किया नहीं, विमेन लीडर्स के ज़्यादा नाम आते नहीं हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इंडिया में भी विमेन लीडर्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है, ठीक है, आ, हर एक चीज़ में। सो चिपको मूवमेंट भी एक ऐसा मूवमेंट था जहाँ पे विमेन ने बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट किया, ठीक है। सो ये आपको याद रखना है चिपको मूवमेंट के बारे में। अब मैं आपको एक बहुत ही शॉर्ट सा होमवर्क दे रही हूँ, ठीक है, क्योंकि चिपको मूवमेंट के बारे में इन डिटेल आज पढ़ लिया, तो आपका होमवर्क भी यही है कि write a short note on Chipko movement. And बीच में एक संडे भी आ जाएगा, आराम से अच्छे से सोच समझ के लिखना अपने आंसर को, पॉइंट वाइज लिखना, नीटली लिखना, कमेंट सेक्शन में डालते टाइम हैशटैग डाउट लिखना नहीं भूलना, वरना मेरे लिए मुश्किल हो जाता है इतने बड़े कमेंट सेक्शन में आपका होमवर्क ढूंढना। एंड क्लास टेंथ के कमेंट सेक्शन में ही डालना, किसी और क्लास में जाके नहीं डालना है, ओके। चलो, सो ये आपका होमवर्क है। अब हम एक बहुत ही शॉर्ट क्विज स्टार्ट करते हैं, आपके लेक्चर्स के ऊपर ही बेस्ड है, आराम से सोच समझ के आंसर करना क्विज के क्वेश्चन को। First question, which state has the largest area under permanent forest? तो ये तो मैंने चैप्टर के बीच में ही बता दिया था, ये क्वेश्चन मैं डाल रही हूँ, तो ये सबका सही होना चाहिए। Option A Madhya Pradesh, option B Kerala, option C Assam, option D Bihar. सबसे ज्यादा परमानेंट फॉरेस्ट कौन से स्टेट में? Next question, which of the following trees are worshipped in India? इनमें से कौन से ट्री को वर्शिप किया जाता है इंडिया में? Option A peepal, option B banyan, option C tamarind, option D all of the above. Next question, when was the Indian Wildlife Protection Act implemented? Indian Wildlife Protection Act को हमने कब यूज करना स्टार्ट करा? Option A 1972, option B 1973, option C 1974 या फिर ऑप्शन डी 1975।
चलो जल्दी से इन क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है कि इंडिया का वो कौन सा स्टेट है जहाँ पे सबसे ज़्यादा परमानेंट फॉरेस्ट आपको दिख जाएगा, तो ये होता है मध्य प्रदेश में। तो राइट आंसर है option A Madhya Pradesh. Next, which of the following trees are worshipped in India? So India में कौन से ऐसे ट्रीज हैं जिनको वर्शिप किया जाता है? तो peepal tree, banyan tree, tamarind tree, इन तीनों को वर्शिप किया जाता है। तो राइट आंसर है option D, all of the above. Next, Indian wild life protection act, ये एक्ट कब, अ, इंप्लीमेंट करना हमने स्टार्ट करा था? ऑप्शन ए 1972। तो 1972 से हम लोग क्या करते हैं, इस एक्ट को इम्प्लीमेंट करना स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, सो ये आप बच्चों का क्विज था, जिन भी बच्चों के राइट आंसर्स हैं very good, keep it up. काफ़ी सारे बच्चों के होंगे ये पता है मुझे, so very good, keep it up. अगर इधर उधर गलती भी हो रही है तो मैं आपसे रोज़ कहती हूँ डीमोटिवेट नहीं होना है। ठीक है, क्लास 10th के बच्चे हो आप तो, ओके, सो बिल्कुल डीमोटिवेट नहीं होना है। अब आंसर सुन लिया आपने, एक्सप्लेनेशन सुन लिया, अब देखना कि आगे फ्यूचर में ये मिस्टेक ना हो। अगर किसी बच्चे ने होमवर्क मिस कर दिया था तो फिर से देख लो, write a short note on Chipko movement. Chipko movement के बारे में आपको एकदम शॉर्ट में लिखना है। ओके, सो आज के क्लास में हम काफ़ी सारे टॉपिक्स को कवर कर चुके हैं। इंट्रोडक्शन हो गया, forest as a resource, environmental degradation, conservation measures, इन सारे टॉपिक्स को हमने कवर कर लिया। Conservation Measures में थोड़ा सा और एक बहुत ही छोटा सा टॉपिक आपका रह रहा है, उसे हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। उसके बाद question answers, Important Question answers को करना स्टार्ट कर देंगे। अगर कोई भी डाउट है आपको तो आपको पता है कमेंट सेक्शन में लिख देना, नेक्स्ट क्लास में क्लियर कर दिया जाएगा। चलो तो दैट्स इट फॉर टुडे, आज के लिए इतना ही। अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye, take care and thank you.